Good morning student, today उसका the next topic flora और fauna. ठीक है बेटा, प्रीवियस में पिछले लेक्चर में भी हम इसे पढ़ रहे थे, तो आज इसे हम नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे। ओके बेटा, other wildlife species including over 500 species of reptile और देखो बेटा हमारे, देखो मैंने जैसे आपको क्या बताया, टू दो हजार तरह के पक्षी हैं, लेपर्ड है, कैट्स है, देखो कैट्स के फैमिली में कितने सारे टाइगर्स है, एलिफेंट्स है, हमारा नेशनल जो पक्षी है उसका नाम क्या है, पीकॉक है। ठीक है बेटा, कितने सारे रेप्टाइल्स है इंक्लूडिंग मैग्निफिकेशन किंग कोबरास, ये सांप है, पाइथन्स है, क्रोकोडाइल्स है, लार्ज फ्रेश वाटर टोर्टियोस है। ठीक है बेटा, मॉनिटर लिजर्ड्स है। ठीक है बेटा, they also ten thousand species of insects, मतलब दस हजार तरह के कीड़े। कहने को वर्ड वैसे गलत है, वैसे इंसेक्ट्स ही बोलो ज़्यादा थोड़ा रिस्पेक्टेबल सा लगता है। ठीक है, तो इंसेक्ट्स है including large and colourful butterflies. ठीक है बेटा, नेक्स्ट है the green belt support some fifteen thousand species of plant. अब ग्रीन बेल्ट क्या हुआ बेटा, ग्रीन बेल्ट का मतलब, ग्रीन बेल्ट का मतलब होता है वो एरिया जहां पे पेड़ पौधे काफी ज्यादा लगे हुए हैं। ठीक है बेटा, उसे हम क्या बोलेंगे, green belt. The thick tropical forest are seen in the eastern region of, देखो बेटा मेनली देखो हर तरफ अच्छे फॉरेस्ट नहीं पाए जाते हैं, eastern east region of India में मेनली पाया जाता है। Whereas the pine and the, अब ये अलग अलग तरह के फॉरेस्ट है। ठीक है बेटा, coniferous woodland are found in western region of Himalayas. ठीक है बेटा, एक तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट पाया जाता है ईस्टर्न में, और पाइन जो pine woodland are found in the western Himalayas में पाया जाता है। ठीक है बेटा, चीर पाइन, ये अलग अलग नेम्स है जो आपको एज it is learn करना पड़ेगा। ये हमें, ये हमें कहाँ मिलता है, नॉर्थ वेस्ट हिमालयस में मिलता है। वाइल चिलगोजा और pine nut, oak, maple etcetera grow evidently in Kashmir. ठीक है बेटा, और ये देखो ये कुछ जगह चिलकोजा, ये वर्ड ही आपने पहली बार सुना होगा, मैंने भी ये, मैंने ये टेस्ट किया हुआ है, काफी अच्छा होता है। पाइन नट हो गया, ओक हो गया, मेपल हो गया, ये कहाँ बेटा, एविडेंटली का मतलब होता है काफी कम क्वांटिटी में, मतलब थोड़ा ठीक ठाक क्वांटिटी में पाया जाता है, वो भी कश्मीर में ही सिर्फ। ठीक है, इनर हिमालय जिसे बोलते हैं इनर हिमालय। ठीक है बेटा, तो इन, इनसे वन वन नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं कहीं से भी। The tea plantation, rice field, mulberry trees on the on which tussar silk worm are bred. अब देखो मलबरी ट्रीज वर्ड से मतलब क्या बेटा, मलबरी ट्रीज से ही हमें क्या मिलता है, मलबरी ट्रीज को ही खाकर सिल्क के जो कीड़े होते हैं वो बड़े होते हैं और हमें क्या देते हैं? सिल्क देते हैं, ठीक है बेटा। ये कहाँ मिलता है? मेनली ब्रह्मपुत्रा वैली के पास, ठीक है। The rain forest however lie in the south west coast और इन केरला। रेन फॉरेस्ट मतलब जहाँ पे काफी ज्यादा बारिश होती है, ये कहाँ मिलता है? केरला के पास मिलता है। देखो ये sorry rain forest however lie कहाँ? साउथ वेस्ट कोस्ट में पड़ता है इन केरला। जो तो अगर हम केरला की बात करें तो मेनली वहाँ क्या मिलता है? कोकोनट ट्रीज मिलता है। वहाँ केरला में आपको हर तरफ कोकोनट, कोकोनट, कोकोनट के ही ऑयल में बनी सब्जी मिलेगी, कोकोनट डोसा में कोकोनट, मतलब हर चीज़ में वो कोकोनट यूज़ करते हैं। Coconut milk, dense sandal and teak forest जो होता है बेटा वो कहाँ मिलता है हमें? कर्नाटका में, यानी चंदन की लकड़ियां मेनली कहाँ मिलता है? कर्नाटका मिलता है, ठीक है। India treasure of flora और fauna and the fast, मतलब इंडिया आप ऐसे कह सकते हो कि आप इंडिया के जिस भी तरफ चल जाओगे ना आपको एक नया चीज मिलेगा जो आपको हो सकता है कि और किसी कंट्री में ऐसा देखने को नहीं मिले, पर इंडिया में तकरीबन आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा, ठीक है बेटा। India treasure of flora and fauna are the fast dwindling and if measures are not taken to check the deforestation it won't be long it won't be long before jungle are replaced by the barren set. देखो बेटा क्या बोल रहे हैं ये कि अभी तो बेटा आपने पढ़ लिया कि इतने सभी चीज इंडिया में मिलता है, बट अगर फॉरेस्ट खत्म हो गया तो इनमें से कोई भी चीज हमें इंडिया में नहीं मिलेगा, ठीक है बेटा। इसके पीछे रीजन क्या है? ना रहेगा फॉरेस्ट, देखो फॉरेस्ट ही नहीं रहेगा तो जानवर कहाँ से रहेंगे? अगर जानवर ही नहीं रहेंगे तो इंसेक्ट्स हो गए, एलिफेंट्स हो गया, टाइगर्स हो गया, कितने दिन जिंदा रह पाएंगे? रोड पे थोड़ा रहेंगे या उनके लिए हम घर थोड़ा बना देंगे? बेटा उनके लिए घर जो है वो जंगल ही है, उनको वहीं रहना पड़ेगा और उनके लिए सबसे बेटर प्लेस वही है। तो इससे हम बचाने के लिए सबसे बेस्ट वे क्या है? तो इससे बचाने के सबसे बेस्ट वे बेटा यही है कि उनको बचाओ, ठीक है। उनको बचाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें? पेड़ लगाओ, ओके, ठीक है बेटा। आज हमने इतना ही करना है, नेक्स्ट पढ़ेंगे deforestation. Thank you for today.